चैप्टर नंबर तीन से जो छोटा एमसीक्यू आएगा वो किस टाइप का आएगा वो हम बताएंगे इसमें। मतलब पहले का तीसरा क्वेश्चन कैसा आएगा ये भी आप देख सकते हो। तो इसमें पूछा गया है कि के का मान हमें ज्ञात करना है। Find the value of k, k का मान ज्ञात करो। इसमें लिखा हुआ है कोई हल नहीं। कोई हल नहीं का मतलब ऐसा नहीं कि सॉल्व नहीं करना है। कोई हल नहीं को इंग्लिश में कहते हैं नो सॉल्यूशन। कोई हल नहीं तब लिखा हुआ आता है जब होता है A one upon A two equal B one upon B two not equal C one upon C. आप क्वेश्चन का आंसर इन दोनों से भी सॉल्व कर सकते हैं और इन दोनों से भी सॉल्व कर सकते हैं, बट यहाँ पर इससे सॉल्व करोगे तो लिखा हुआ आएगा कि ये आंसर नहीं होगा, मतलब नॉट इक्वल लिखा हुआ है, और यहाँ पर लिखा हुआ इक्वल मतलब इक्वल होगा। तो यहाँ पर सब में इक्वल दे रखा है। अगर यहाँ पर नॉट इक्वल दे रखा होता तो इनको लेते, नॉट इक्वल दे रखा है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है इक्वल दे रखा है, तो इन दोनों को लेना पड़ेगा और नॉट इक्वल में ये लेना। और अगर एमसीक्यू नहीं आए तो आप दोनों ही वैल्यू फाइंड कर सकते हो। मेन जो ज़्यादा आंसर है ना ये ज़्यादा ये रहता है, इक्वल वाला ज़्यादा बेस्ट रहता है। तो हम यहाँ लेंगे इन दोनों को। अब कौन सा ए वन ए टू है, कौन सा बी वन बी टू है, तो ये आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। जो एक्स के पास वाला है वो आपका कहलाता है ए वन ए टू, मतलब ये हो जाएगा तीन बटा टू के माइनस वन। और जो वाई के पास में है तो ये वाला वैल्यू और यहाँ आगे कुछ नहीं है तो वन मानते हैं, ये हो जाएगा वन अपॉन के माइनस वन। वैसे भी के बस इन दोनों में ही है तो आप यहीं से ज्ञात कर लो। इधर से भी ज्ञात करोगे आंसर आएगा, लेकिन वो नॉट इक्वल वाला आएगा, बराबर नहीं वाला आएगा। अब यहाँ तिरछा गुणा करेंगे हम, क्रॉस गुणा करेंगे, तीन एकम तीन के माइनस तीन एकम तीन, इधर गुणा करेंगे दिया आ जाएगा आपके दो एकम दो के माइनस दो। अब के एक तरफ नंबर एक तरफ, प्लस का है इधर भेज दो माइनस का हो जाएगा, और ये माइनस का तीन है इधर भेज दो तो प्लस का तीन हो जाएगा। ये दे रखा है माइनस का दो, मतलब के एक तरफ नंबर एक तरफ। अगर इन दोनों को आप माइनस करते हो तो के मिलता है, और इन दोनों को माइनस करने पर वन मिलता है। के का वैल्यू क्या आएगा, वन आएगा। के का मान हो जाएगा हमारा एक, ये हो जाएगा इसका। इस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या करना है, एक्स और वाई का मान ज्ञात करना है। बिल्कुल सिंपल। देखो अगर आप एमसीक्यू से करते हो कि ऐसी कौन संख्या है जोड़ो तो चौदह आता है, घटाओ तो चार आता है, तो वो अगर देखो जोड़ो तो चौदह, घटाओ तो छः, जोड़ो।
तो चौदह, घटाओ तो आठ, जोड़ो तो चौदह, घटाओ तो चार, इन दोनों को ये उत्तर हो जाएगा हमारा। लेकिन हमें ऐसे उत्तर नहीं निकालना। हाँ, अगर आप एमसीक्यू कर रहे हो तो डायरेक्ट ऐसे कर सकते हो, अगर आप केवल एमसीक्यू कर रहे हो ऐसे कर सकते हो, लेकिन यही एमसीक्यू में नहीं आकर छोटा क्वेश्चन अलग से पूछ लें तो कैसा करोगे। हमारे पास दो समीकरण है, एक समीकरण तो आपका ये वाला है और एक समीकरण आपके ये वाला है। अब कटे जो काट दो, बाकी को आपको लिखना पड़ेगा भाई। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि प्लस का है माइनस का है कट गया, और एक और एक एक्स हो गया आपके दो एक्स हो जाएगा, एक और एक कितना हो जाएगा भाई आपके दो एक्स हो जाएगा, और चौदह और चार होते हैं आपके अट्ठारह, गुणा है तो भाग में एक्स का मान आएगा अट्ठारह बटा दो, तो होता है आपके नौ हो जाएगा। तो एक्स का मान आ जाएगा नौ। अभी एक्स का मान हम यहाँ पर रख देंगे तो नौ प्लस वाई बराबर चौदह, वाई इन नौ को उधर भेज दो, वाई का मान हो जाएगा चौदह माइनस नौ बराबर हो जाएगा कितना आपके पाँच, पाँच आ जाएगा इसका। थर्ड चैप्टर में एमसीक्यू में अगर क्वेश्चन आ जाए तो कैसा आता है, वो पहले का तीसरे आने वाला है। अब यहाँ लिखा हुआ है कि हमें एक तो हमारा ये समीकरण दे रखा है और एक समीकरण हमारा ये दे रखा है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो, और ये है भी आपका A two X plus B two Y plus C two बराबर। अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा ध्यान देना है भाई, पूछा क्या है यहाँ, पूछा गया है असंगत हल। एक होता है संगत हल, संगत भी एग्जाम में आ सकता है और असंगत भी पूछ सकता है। संगत हल कब होता है, जब होता है ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू। एक और स्थिति है वहां पर भी होता है भाई, एक और बताते हैं आपको, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू, मतलब कि ये आपके संगत है, ये भी आपके संगत है, और ये जो वैल्यू है देखो, या तो आधे बराबर हो, या तो पूरा ही बराबर नहीं हो, या पूरा बराबर हो जाए तो तो हो जाएगा संगत। जब आगे वाले बराबर नहीं होते हैं ना, तो आपको पीछे वाला लेने की ज़रूरत नहीं है। जब आगे वाले बराबर हो जाए तो फिर पीछे वाला लेना होता है। जिसको हम ऐसा लिख सकते हैं कि अगर आगे वाला इक्वल हो गया।
बट पीछे वाला इक्वल नहीं हुआ, तो वो क्या कहलाएगा आपके, असंगत कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा आपके, असंगत कहलाएगा। ये तो होता ही नहीं, ये तो मतलब ही नहीं है, ऐसे लिखा हुआ ऑप्शन के अंदर। हमारा आंसर ये वाला होगा, बी, बी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके दे रखा है, यहाँ पर हमारे पास दो समीकरण दे रखे हैं, एक समीकरण तो हमारा ये रहा और एक समीकरण हमारा ये रहा। तो ऐसे लिख सकते हो आप, सात एक्स माइनस वाई माइनस पाँच बराबर जीरो, ये प्लस का पाँच है ना, इसको हम अंदर की तरफ लेके आएंगे, इसमें हो जाएगा आपके माइनस में हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको भी अंदर लेके आएंगे तो ये हो जाएगा भी आपके माइनस का हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, कंपेयर करना है, तुलना करनी है। की तुलना करनी है, सबसे पहले हम लेंगे ये वाला, x के पास में क्या होता है, A one upon A two, A one बटा ए टू, ये होता है सात बटा इक्कीस, काटो तो होता है एक बटा तीन, सात का भाग यहाँ जाएगा, सात का भाग यहाँ पर भी जाता है। अब हम लेंगे यहाँ पर बी वन बटा बी टू, मतलब माइनस का एक बटा माइनस का तीन, ये कट जाएगा और ये भी आ गया आपकी एक बटा तीन। अब लेंगे यहाँ पर हम सी वन बटा सी टू, जो होता है माइनस के पाँच बटा माइनस के पंद्रह, कटे तो काट दो। अब दोनों के अंदर भाग जा रहा है पाँच का, यहाँ पर जाएगा एक बार, यहाँ पर जाएगा आपके तीन बार। अब देखो ये जो आया सेम तीनों में आ गया। अब देखो क्वेश्चन में बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, यहाँ लिखा हुआ इंटरसेक्टिंग वन पॉइंट, एक बिंदु पर ग्राफ काटना, एक बिंदु पर ग्राफ कटेगा वो होता है केवल ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू में ही होता है, इसके अंदर ही होता है एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करना। रेखाएं समांतर कब आती है, असंगत हल में, मतलब ए वन बटा A two equal B one बटा B two not equal C one बटा सी। इसमें रेखाएं क्या होती है, समांतर, जैसे ये रेखा है वैसे ये रेखा होती है, दोनों रेखा आपस में मिलती नहीं है। तीसरा है दो बिंदुओं पर काटना, तो ऐसा होता ही नहीं है। ये दो भुजाएं हैं आपस में, आप खुद ही देख लो, या तो मिलेगी नहीं, या एक बार मिलेगी या बार बार मिलेगी, दो बिंदुओं पर नहीं मिलती है, तो ये तो कोई ऑप्शन ही नहीं है, इसका कोई मतलब ही नहीं है। अब लेते हैं को इंसिडेंट, संपाती। संपाती होती है, संपाती मतलब होता है लाइन के ऊपर लाइन आना, जो होता है तभी होता है जब ए वन बटा A two equal B one बटा B two equal C one बटा सी टू हो, मतलब यही हमारा क्या है, डी हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
इसी चैप्टर का कोई क्वेश्चन जो एमसीक्यू में आ सकता है, एक इस टाइप का भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, ये फिल इन द ब्लैंक में भी आ सकता है, कहीं पर भी देख लो आप। यहाँ पर हमें क्या करना है, ये दोनों समीकरण आपको लेने हैं। पहला समीकरण हो जाएगा तीन एक्स माइनस पाँच वाई माइनस सात बराबर जीरो, ये प्लस का सात है ना, अंदर भेज दो हो जाएगा माइनस में। ऐसे ही हम यहाँ पर करेंगे तो माइनस का छः एक्स माइनस का दस वाई और माइनस का अंदर भेज दो हो जाएगा आपके प्लस का हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे भाई, यहाँ पर आपस में क्या कर देंगे, तुलना करेंगे, कंपेयर करेंगे। अब क्या कंपेयर करेंगे हम, ए वन बटा ए टू, मतलब ये दोनों नंबर ले, तो ये हो जाएगा तीन बटा माइनस का छः, प्लस ऊपर है नीचे माइनस, प्लस माइनस माइनस, तीन का भाग तीन में जाएगा एक बार, यहाँ जाएगा दो बार। का मतलब है ए वन बटा ए टू का मान माइनस का एक बटा दो आया। अब लेते हैं यहाँ पर बी वन बटा बी टू, ये होता है माइनस के पाँच बटा माइनस का दस, काट दो, ये आएगा प्लस का एक बटा दो। ये तो माइनस का है बट ये प्लस का है, दोनों अलग अलग आंसर है। तो हम यहाँ लिखेंगे इसका मतलब हुआ ए वन बटा A two not equal B one बटा बी टू। जब भी दोनों बराबर हो, नहीं होते हैं तो सी वन सी टू लेने की जरूरत नहीं होती है। अद्वितीय हल, अद्वितीय हल के अंदर ही आता है ए वन बटा ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा बी टू, तो ये क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब यहाँ लिखा हुआ अपरिमित रूप में अनेक हल, ये तब होता है जब ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू होता है। अब होता है नो सॉल्यूशन, कोई हल नहीं। ये कब आता है, ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू। दो हल तो होते ही नहीं है, ये तो फालतू है। हमारा आंसर ये है, तो ये क्या कहलाएगा हमारा।